प्यारे विद्यार्थियों, आज हम कुछ छोटी बेसिक बातों की सहायता से एक एक्टिविटी को करने की कोशिश करेंगे। आपने 90 डिग्री का एंगल कॉपी में बना देखा है, 60 का, 45 का। कभी आपने 360 का एंगल बना देखा है कॉपी में? ये एक लाइन, एक पॉइंट, आपने देखा यहाँ से यहाँ तक का एंगल 180 होता है। और बेटे जब हमने उसी एंगल को यहाँ से यहाँ तक 180 बनाया और उसी को हम आगे बढ़ाते चले गए, बढ़ाते चले गए और वापस यहाँ ले आए, तो ये एंगल जो यहाँ से चला और यहाँ तक जाते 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 वापस आ गया, ये एंगल कहलाता है 180 प्लस 180, पूरा राउंड 360 डिग्री का एंगल ये आपका कहलाता है। अब 360 डिग्री का एंगल मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूँ बना के। ये लिया आपने 180। अब इसी तरह से अगर हम इसको 180 को यहाँ छोड़े ना, पूरा कंप्लीट कर दें यहाँ तक, तो ये कहलाता है हमारा 360 डिग्री का एंगल। इस बात से मैं ये आपको बताना चाहता हूँ, अगर कोई भी एंगल मिलकर ये एंगल, दो साइड के बीच का ये एंगल, दो साइड के बीच का ये एंगल और दो साइड के बीच का ये एंगल, अगर वो मिलकर एक सर्कल बना देते हैं तो समझ जाइए उनके सभी एंगल का जो आपने सम लिया है, इसका, इसका, इसका और इसका, वो अगर गोल बन गया, सिंपल भाषा में जो हमारे मुंह से निकलता है गोल, यानी कि अगर सर्कल बन गया तो समझ जाइए कि वो 360 एंगल आपस में मिलकर बन गए। अब आपके सामने एक QUADRILATERAL है जिसके चार एंगल चारों अलग-अलग कलर से दिखाए हुए हैं। अब इस एक्टिविटी की सहायता से हम प्रूव करेंगे the sum of all the angles of the QUADRILATERAL is 360, यानी QUADRILATERAL के चारों एंगल का सम 360 डिग्री होता है। अब सिंपली इसमें एक एंगल ये, दूसरा एंगल ये, तीसरा एंगल ये, तीसरा एंगल ये और चौथा एंगल आपका ये। अब इन चारों को जोड़कर अगर एक सर्कल बन जाए, जैसा कि मैंने अभी आपको दिखाया था, तो सर्कल बन गया तो इसका मतलब ये 360 डिग्री का एंगल हो गया। हम क्या करते हैं, इन चारों एंगल को पहले एक एक करके निकालते हैं और जब निकालेंगे और इनको आपस में जोड़ेंगे तो आप ये बताइए कि जोड़ना मुझे किस तरफ से है। इस एंगल को, ये जो एंगल है ये दो साइड के बीच का एंगल है। इसी तरह ये जो एंगल है ये है दो साइड के बीच का एंगल। उसी तरह दो साइडों के बीच का एंगल ये और दो साइडों के बीच का एंगल ये। अब एक एक करके अगर हम इन्हें जोड़ें और अगर ये सर्कल बना दे तो समझ जाइए कि ये 360 डिग्री का एंगल आपस में चारों सम इनका बन रहा है। अब देखिए ये एंगल मैंने निकाला, ये एंगल, अब इसमें मैं ये वाला एंगल जोड़ूंगा, दोनों एंगल जुड़ गए। अब ये वाला एंगल इसके अंदर जोड़ूंगा, ये भी जुड़ गया। अब चौथा ये वाला एंगल इसके अंदर जुड़ेगा, यहां से नहीं, ये एंगल है। अब देखिए जो हमने इसके चारों एंगल निकाले थे उन चारों एंगल को जोड़कर हमारा एक सर्कल तैयार हो गया। अब हर बार आपने एक्टिविटी कहीं ना कहीं ज़रूर देखी होगी, लेकिन कई बार स्टूडेंट्स के मन में विचार आता है कि कहाँ से एंगल जुड़ा, कहाँ 360 हुआ, कुछ समझ नहीं आया। बेटे ये एक एंगल था, ये एक एंगल था, ये था और ये था, ये चारों वो एंगल थे जो हमसे हमने आपको QUADRILATERAL में से निकाल के दिखाए थे। अब इन ये चार एंगल इस तरीके से इसमें ये लगे हुए थे, ये चारों एंगल थे और हमने QUADRILATERAL इस तरह से लगाया था, यहां से उठाया। अब इन चारों एंगल्स को जब हमने जोड़ दिया तो ये बना है आपका सर्कल।
तो जब ये आपका सर्कल बन गया तो समझ जाइए कि चारों एंगल का जो सम था, इसे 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 जोड़कर पूरा सर्कल तैयार हो गया। इसका मतलब चारों एंगल का सम आपका कितना हो गया? Three sixty degree, three sixty degree हमारा यहाँ पर चारों एंगल का सम हो गया। एक एंगल, दूसरा, तीसरा और चौथा, चारों का जब हमने जोड़ा तो आपस में इसने बना लिया इस तरह से एक गोल, और ये सर्कल बनते ही हमारा क्या हो गया कि पूरा एंगल का, QUADRILATERAL के चारों एंगल का सम 360 डिग्री होता है। Thank you very much. अब कई बार स्टूडेंट क्या गलती कर बैठता है और उसके मन में एक विचार आता है, सर आपको तो पता था कि क्या क्या जोड़ना था और ऐसे सर्कल बनाना था। तो मैं बताता हूँ कि आपसे क्या गलती होती है। स्टूडेंट उठाता है, ये लिया, ये लिया, ये जोड़ा, ये जोड़ा, ये जोड़ा, सर हमारा तो सर्कल बन नहीं रहा सही से, ये नहीं हो। बेटे आपने ये तो देखा ही नहीं कि एंगल कौन से थे। एंगल तो ये था, एंगल ये था, पहले उन एंगल को पकड़ तो लीजिए, ये दोनों एंगल थे, फिर ये एंगल नहीं था, एंगल ये था और एंगल ये था। इन चारों को जोड़िए और देखिए कैसे 360 नहीं बनेगा, कैसे आपका सर्कल तैयार नहीं होगा पूरा। तो बेटे जो कन्फ्यूज़न आपको थी वो कन्फ्यूज़न अब इस एक्टिविटी को देखकर दूर हो जानी चाहिए कि नहीं, हम भी जोड़कर इसको बता सकते हैं कि कैसे सर्कल बनेगा, चारों एंगल को जोड़कर कैसे सर्कल आपका तैयार होगा। अब सिर्फ ये नहीं कि हमने ऐसे जोड़ा और हमारा तो नहीं बना सर, आपका कैसे बना, आपने कैसे बना दिया, ये सर्कल नहीं बना, ऐसा नहीं है बेटे। ये जो एंगल है, इन चारों एंगल को, ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल, आप कैसे भी लीजिए इन्हें, कहीं से भी ले लीजिए, आपने चारों को जोड़ा, एक एंगल इसको जोड़ा, ये इसके साथ जोड़ दिया, तभी तो जुड़ा। अब इसके साथ जोड़ दिया तीसरा एंगल, अब चौथा एंगल उठाया, वो इसके साथ जोड़ दिया। अब इन चारों एंगल से आपका एक सर्कल तैयार हो गया। Thank you very much.